तो दोस्तों, क्या आप परेशान हैं कमजोर डेटा केबल से? क्या आपके तार टूट जाते हैं? तो मैं आपके सामने लेकर आया हूं कुछ नए तरीके के डेटा केबल। ये टाइप सी डेटा केबल है और ये मेरी टी शर्ट के कलर में उपलब्ध है। ब्लिस वुल्फ के ये डेटा केबल्स हैं, टाइप सी हैं और इस कंपनी का ये दावा है कि इन डेटा केबल से आप अपनी कार को भी टो कर सकते हैं, ये तब भी नहीं टूटेंगे। मैंने पूरी भरपूर कोशिश की इनको तोड़ने की, लेकिन मेरे बस की बात नहीं है। आपको ये दो कलर में मिल जाएंगे, एक मेरी टी शर्ट का रेड कलर और ये ग्रे कलर मैच होके मिल जाएंगे। मेरी टी शर्ट के कलर के ब्लिट्स वुल्फ के वायर डिस्क्रिप्शन से चाहो तो खरीद सकते हो, बहुत अच्छे हैं, मैं भी इस्तेमाल करता हूं इन्हें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं technical sagar यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अभिषेक सागर और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे popular operating system Microsoft Windows के बारे में। अगर मैं आपसे कहूं कि आपने सबसे पहला windows का कौन सा वर्जन देखा तो बहुत लोग ये कहेंगे कि उन्होंने windows xp देखा, कई लोग कहेंगे कि उन्होंने windows 98 को भी देखा है और कई लोग कहेंगे कि उन्होंने सबसे पहला ऑपरेटिंग सिस्टम windows 7 देखा है। क्या आप जानते हैं कि सबसे नॉर्मल से ऑपरेटिंग सिस्टम से, कमांड प्रॉम्प्ट वाले ऑपरेटिंग सिस्टम से लेकर आज का सबसे एडवांस्ड और सबसे ज्यादा चलने वाले ऑपरेटिंग सिस्टम का सफर कैसा रहा? बहुत लोग इसके बारे में नहीं जानते और इसी के बारे में तो है वीडियो। इस बारे में हम बात करेंगे कि windows कैसे शुरू हुई, कैसे कैसे बदलाव हुए और आज हम windows 10 तक कैसे पहुंचे। तो चलिए ये सफर शुरू करते हैं और जानते हैं windows की हिस्ट्री। windows की शुरुआत हुई थी 1981 में MS-DOS ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से, जिसकी फुल फॉर्म थी माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। 1981 में ये आया था और ये पर्सनल कंप्यूटर्स, जो IBM के पर्सनल कंप्यूटर्स होते थे, उनके लिए ये बना था। इसमें यूजर इंटरफेस के नाम पर कुछ भी नहीं था। इसमें बेसिकली आप कमांड टाइप करके इसको यूज कर सकते थे। एक ब्लैक स्क्रीन हुआ करती थी और जो टेक्स्ट आप टाइप किया करते थे वो व्हाइट कलर का नजर आया करता था। इसकी जो एप्लीकेशन भी होती थी वो डॉस एप्लीकेशन हुआ करती थी और ऐसे ही डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम तो ऐसे ही काम करता है। इसमें आइकॉन्स वगैरह नहीं हुआ करते थे, डेस्कटॉप फैंसी कुछ भी नहीं होता था, बस एक काली कलर की स्क्रीन और उसके ऊपर व्हाइट कलर के टेक्स्ट। लेकिन ये पर्सनल कंप्यूटर्स की शुरुआत थी और यहीं से जन्म हुआ पर्सनल कंप्यूटर्स का, जो कि घर घर में पहुंच गए। अब दौर आ चुका था 1985 का और windows ने लॉन्च कर दिया अपना नया ऑपरेटिंग सिस्टम windows 1.0। इस ऑपरेटिंग सिस्टम की खास बात यह थी कि इसमें आपको सिर्फ टाइप नहीं करना होता था, आप पॉइंट करके windows को जो बॉक्सेस बॉक्सेस का जो इंटरफेस है, जो अभी हम अब भी देखते हैं, वो इसमें इंट्रोड्यूस कराया गया था। तो अभी कमांड टाइप करने के अलावा अलावा बॉक्सेस को हम सेलेक्ट कर सकते थे और हम क्लिक कर सकते थे। ये इसका एक बहुत मेजर अपडेट था। अब वक्त आ चुका था 1987 का और windows ने लॉन्च कर दिया था अपना नया ऑपरेटिंग सिस्टम windows 2.0। इस ऑपरेटिंग सिस्टम की खास बात यह थी कि इसमें कीबोर्ड के शॉर्टकट्स मिल गए थे, इसमें आइकन्स आपको मिल गए थे, इसमें एक्स्ट्रा ग्राफिक का सपोर्ट भी मिल गया था। तो दिखने के जो भी विजुअल जो चीजें हैं उसमें काफी you know changes आए, काफी अच्छी ये हो गई। कीबोर्ड के शॉर्टकट से कर सकते थे। इंटेल के 286 प्रोसेसर जो आए थे उनके लिए स्पेशली ये ऑपरेटिंग सिस्टम डिजाइन किया गया था और ये बहुत अच्छे तरीके से उस पर चला करता था। MS-DOS का इसमें सपोर्ट अब भी था।
था। तो ये पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम, लेकिन काफी इसको एडवांस कर दिया गया। यूजर इंटरफेस इसका काफी अच्छा था क्योंकि जैसे डेस्कटॉप इसमें आ गया प्लस आइकन्स वगैरह आ गए, तो ये एक बहुत ही बड़ी चेंजेस, बहुत बड़े रेवोल्यूशनरी चेंज इसमें आया और ये बहुत ही पॉपुलर हुई windows. अब आ चुके थे windows 3.0 और 3.1, जो कि 1990 और 1994 के बीच में काफी पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम था। बिल्कुल ही सब कुछ बदल गया इसमें। कैसे बदल गया? इसमें 16 बिट कलर्स का सपोर्ट मिलने लगा, एडवांस्ड ग्राफिक। इस ऑपरेटिंग सिस्टम को इंटेल के 386 प्रोसेसर्स के लिए बनाया गया था, ज्यादा रिसोर्सेज इस्तेमाल कर सकते थे। इसके icons, graphic performance, you know mouse का जैसे सपोर्ट होता है, कीबोर्ड वगैरह, ये सब बहुत ही अच्छे से ऑप्टिमाइज किया गया और एकदम फ्रेश लुक निकल के आया। इसमें फाइल मैनेजर, प्रोग्राम मैनेजर, ये सारी चीजें इंट्रोड्यूस कराई गई। और मैं आपको बता दूं कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम computer गेमिंग की दुनिया में एक शुरुआत थी, क्योंकि इसके साथ सॉलिटायर और माइन स्वीपर करके जो गेम है जिसमें माइंस देखनी होती हैं, ये सारे गेम windows 3 में इंट्रोड्यूस कराए गए थे। तो कह सकते हो कि computer में गेमिंग की जो शुरुआत हुई थी वो इसी ऑपरेटिंग सिस्टम से हुई थी। अब वक्त आ गया था 1995 का और आ चुकी थी windows 95, जिसकी मेन हाइलाइट्स थे कि इसके जो सॉफ्टवेयर थे वो 32 बिट आर्किटेक्चर पर चलने लगे थे। मतलब कि जो इस ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए स्पेशली सॉफ्टवेयर डिजाइन किए जाने लगे वो इस पर बहुत फास्ट काम करने लगे। इसमें मिला आपको प्लग एंड प्ले का सपोर्ट, प्रिंट का सपोर्ट, मतलब प्रिंटर वगैरह अटैच कर सकते थे, plug and plug and play कर सकते थे। ये अपने आप ही भांप लेता था कि इसमें कौन सा ड्राइव, कौन सा हार्डवेयर लगाया गया है। काफी एडवांस ये ऑपरेटिंग सिस्टम उस जमाने का था। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट आर्किटेक्चर पर चलता था। 32 बिट आर्किटेक्चर मतलब 64 0, मतलब 640, 640 के की जो मेमोरी लिमिट थी वो अब बंद हो चुकी थी। इसमें कोई भी रेस्ट्रिक्शंस नहीं थे। प्लस 8 कैरेक्टर्स का जो फाइल नेम हुआ करता था वो भी रेस्ट्रिक्शन नहीं थी। अब आप कितने भी लंबे फाइल को नाम रख सकते थे। और जो मेन मेमोरी 640 के की हुआ करती थी वो भी अब चेंज होकर और ज्यादा हो गई थी। तो हैवी रिसोर्सेज के जो भी कंप्यूटर्स थे उसकी शुरुआत आप कह सकते हैं कि windows 95 से 1995 में हो गई थी। अब वक्त आ चुका था 1998 का और आ चुकी थी windows 98। इसकी मेन हाइलाइट्स थे कि ACPI, USB, DVD, ये सारे इसमें इंट्रोड्यूस करा दिए गए थे। और इस ऑपरेटिंग सिस्टम में ये पहला ऑपरेटिंग सिस्टम था जिसमें कोई फर्क नहीं था कि आप लोकली कोई फाइल स्टोर कर रहे हो या किसी क्लाउड पर या कि ऑनलाइन सर्वर पर कर रहे हो, इनमें दोनों कोई डिफरेंस नहीं रह गया था। सेम ही तरीके से आप एक्सेस कर सकते थे। फाइल पाथ डालना होता था बस आपको, चाहे वो ऑनलाइन सेव है चाहे वो आपके लोकली ड्राइव में जहां भी है सेव है। तो इसमें ये मेन हाईलाइट देखने को मिला था। इसकी खास बात थी कि इसमें एक्टिव डेस्कटॉप था और सबसे पहली बार अगर किसी ऑपरेटिंग सिस्टम में इंटरनेट एक्सप्लोरर इंट्रोड्यूस कराया गया था तो वो यही था। इसमें इंटरनेट एक्सप्लोरर पहली बार देखा गया था। उसके बाद सन 2000 में आया windows मी, जिसकी फुल फॉर्म थी windows मिलेनियम एडिशन। इसकी खास बात यह थी कि ये windows 98 का ही अपडेट वर्जन था, बस इसमें बूट इन डॉस ऑप्शन को हटा लिया गया। मतलब डॉस में जो बूट करने का ऑप्शन हुआ करता था इससे पहले पुरानी वाली windows में, वो इसमें हटा लिया गया और जो भी छोटे मोटे अपडेट करके इसको एक नए नाम से 2000 में लॉन्च कर दिया गया। सन 2000 में, 2000 रुपए में नहीं। अब दौर आ चुका था मल्टीटास्किंग का और मैं आपको बता दूं 1993 और 1996 के बीच में एक और ऑपरेटिंग सिस्टम आया था जिसका नाम था windows एनटी।
इसकी फुल फॉर्म थी windows न्यू टेक्नोलॉजी। ये 32 बिट का ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम था और ये वर्क स्टेशन और सर्वर के लिए बनाया गया था। बेसिकली अगर आप सर्वर बनाना चाहते हैं या वर्क स्टेशन में भी करना चाहते हैं तो इसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहली बार अगर किसी computer में ज्यादा अच्छे तरीके से मल्टीटास्किंग इंट्रोड्यूस कराई गई, मतलब मल्टीटास्किंग के जो आज आप computer देखते हैं तो उसकी शुरुआत आप कह सकते हैं कि windows एनटी से हुई थी, न्यू टेक्नोलॉजी से हुई थी और 93, 94, 95, 96 के बीच में ये काफी चलन में थी और सर्वर और वर्क स्टेशन के तौर पर इसको इस्तेमाल किया जाता था। अब आ गया था सन 2000, 2000 का दौर आ गया था और अब निकली थी windows 2000, जिसको windows 2 के भी कहा जाता था, डब्ल्यू टू के भी कहा जाता था इसको। इसमें क्या हाईलाइट्स थे? इस ऑपरेटिंग सिस्टम में हाईलाइट्स थे कि आप नेटवर्क रिसोर्सेज को बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो, अपने computer को इंटरनेट से जोड़ सकते हो, अपने computer को प्रिंटर से नेटवर्क के थ्रू जोड़ सकते हो। You know network sharing जो होती है, बहुत सारे computer के साथ एक ही प्रिंटर आप अटैच कर सकते हो। इसकी जो सपोर्ट थी वो बहुत अच्छी मिलने लगी। इस computer को, इस ऑपरेटिंग सिस्टम को ये जो बना था, इसको सर्वर की तरह पे भी इस्तेमाल किया जा सकता था। प्रिंटर का इसमें बहुत अच्छा सपोर्ट मिला था, जो प्रिंटर का सबसे पहला अच्छा सपोर्ट मिला था वो windows 2000 में मिला था। प्लस इसमें आपको इंटरनेट से आप कनेक्ट कर सकते थे बहुत बेटर वे में। पहले वाले में क्या होता था, इतनी इजी नहीं हुआ करता था इंटरनेट से कनेक्ट करना, इसमें काफी इजी हो गया। मॉडम का सपोर्ट इसमें काफी अच्छा मिलने लगा और इंटरनेट से कनेक्ट करना लोगों के लिए और ज्यादा आसान हो गया। और देखा जाए तो ये पहला ऑपरेटिंग सिस्टम था जो लैपटॉप्स पर चल सकता था, क्योंकि लैपटॉप उस जमाने में काफी नई चीज थी, काफी नई चीज थी उस जमाने में। सन 2000 में लैपटॉप तो छोड़ो, computer भी बहुत कम लोगों के पास हुआ करता था। और अगर कोई इंसान अपने बक्से जैसे उसमें एक ऐसी चीज लेकर चले जो चलता फिरता computer है, तो वो तो जादू से कम नहीं हुआ करता था। तो इसमें लैपटॉप का भी अच्छा सपोर्ट आपको देखने को मिलता था। अब इसमें एक और नई चीज मिली थी कि जो भी हाई ट्रैफिक डेटा सेंटर्स होते थे वहां पर भी इस ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्तेमाल किया, क्योंकि नेटवर्क रिसोर्सेज का बहुत अच्छे से आप इस ऑपरेटिंग सिस्टम में इस्तेमाल कर सकते थे। इसीलिए इसको डेटा सेंटर्स में भी जहां पर बहुत ज्यादा हाई ट्रैफिक है वहां पर इसका इस्तेमाल किया गया। उसके बाद अक्टूबर 2001 में कुछ ऐसा हुआ जिसने पर्सनल कंप्यूटिंग की दुनिया ही बदल दी। कुछ ऐसा सामने निकल कर आया जिसने पूरे घर घर में ऐसे कंप्यूटर्स को पहुंचा दिया जो इस्तेमाल करने में बहुत आसान था। जी हां, मैं बात कर रहा हूं windows xp की, जो कि windows 2000 के कर्नल पर बना था। बहुत ही स्टेबल ऑपरेटिंग सिस्टम था। और मैं आपको बता दूं, windows का सबसे ज्यादा पॉपुलर, सबसे ज्यादा बिकने वाला और सबसे ज्यादा सक्सेसफुल कमर्शियली अगर देखा जाए तो windows xp ही है। अभी तक इसके टक्कर का कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। ये दुखद बात है कि इसकी जो सपोर्ट है और जो सिक्योरिटी के पैचेस वगैरह आते हैं वो 2014 में ही खत्म हो गए। लेकिन आज भी कई एटीएम मशीन्स और कई जो कैश से ट्रांजैक्शन होते हैं वहां पर इस ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्तेमाल किया जा रहा है। हालांकि लोगों ने बोल दिया है, जो भी सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट हैं, कि इस ऑपरेटिंग सिस्टम को आप इस्तेमाल ना करें क्योंकि ये आउटडेटेड हो चुका है। इसके लिए जो भी वायरस वगैरह इनके पैचेस वगैरह सिक्योरिटी के अब नहीं निकाल रहे हैं। इस ऑपरेटिंग सिस्टम में सबसे पहले इंट्रोड्यूस कराया गया वायरलेस टेक्नोलॉजी को। अब ये दौर आ चुका था जब वायरलेस, वाईफाई, you know, Bluetooth, ये सारी टेक्नोलॉजी आ चुकी थी, तो उनके लिए सॉफ्टवेयर भी होने चाहिए ना। तो लैपटॉप्स में लोग जो windows xp इस्तेमाल किया करते थे बड़े अच्छे से वाईफाई ब्लूटूथ का इस्तेमाल किया करते थे, और जो भी वायरलेस टेक्नोलॉजी उस जमाने में हुआ करती थी उसका बहुत अच्छे से इस्तेमाल इसमें कर सकते थे। हालांकि ये windows 2000 के कर्नल पर बना था, लेकिन फिर भी बहुत ज्यादा स्टेबल ऑपरेटिंग सिस्टम था ये। और आपको तो याद ही होगा उसका जो लेजेंडरी बैकग्राउंड हुआ करता था, जो आसमान थे, घास थे, वो बहुत ही पॉपुलर हुआ। अब लोग इसमें गेम भी खेलने लगे, नए नए गेम इंट्रोड्यूस कराए गए, क्योंकि इसकी कोई लिमिट नहीं रही थी। अब हैवी रिसोर्सेज भी हो सकते थे, 32 बिट निकला था इसका, होम और प्रोफेशनल दो वर्जन निकले थे। आ, मीडिया में एडिट करने लगे लोग, होता है ना windows मीडिया एडिट करने के जो भी ऑप्शन आते थे वो सब इसमें लगे। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम घर घर तक पहुंच गया था। सबसे पहले अगर किसी घर घर में इंट्रोड्यूस कराया गया तो windows xp था सबसे ज्यादा। अब दौर आ गया था 2006 का और लॉन्च हो गई थी Windows Vista. Windows Vista XP के बाद आई थी और ये बहुत ज्यादा एडवांस थी XP से। किससे, किस चीज से? इसका बूटिंग टाइम, क्योंकि आपको पता है कि windows xp जो थी वो बूट होने में बहुत टाइम लगाती थी। ऐसे ऐसे 15 बार घूमता था मेरा, तब जाके windows xp मेरी ऑन हुआ करती थी। लेकिन windows विस्टा बूटिंग टाइम इसका काफी इंप्रूव किया गया, सिक्योरिटी फिक्सेस इसमें काफी लगाए गए, सिक्योरिटी की तरफ से काफी अच्छा था, लाइट वेट था, जल्दी बूट हो जाता था और कुछ प्रोग्राम तो इसमें इतने ज्यादा फास्ट चलते थे, windows xp से ज्यादा फास्ट चलते थे। तो ये बहुत ही लाइट वेट और इसको मैनेज करना बहुत अच्छा था, इसमें एरर्स नहीं आते थे। ऐसा भी कहा जाता था windows xp अच्छा सिस्टम तो है, लेकिन इसको इस्तेमाल करना, इसको कस्टमाइज करना और इसको एरर फ्री रखना बहुत मुश्किल हुआ करता था। आपको याद ही होगा windows xp में सबसे ज्यादा वायरस आया करते थे और इसको मैनेज करना बहुत मुश्किल हुआ करता था। हालांकि फंक्शनैलिटी के हिसाब से windows xp अभी तक सुपीरियर माना जाता है, बहुत अच्छा माना जाता है, लेकिन उसमें एरर वगैरह बहुत आते थे और अच्छे से आप उसको मैनेज नहीं कर पाते थे। उस चीज को फिक्स करने के लिए windows विस्टा निकला, जो कि कम हार्डवेयर का इस्तेमाल करता था, काफी लाइट वेट था, बूटिंग टाइम इसका इंप्रूव कर दिया गया और ये इसमें छोटे मोटे फिक्सेस करके इसको लॉन्च कर दिया गया और इसका इंटरफेस भी काफी थोड़ा सा स्टाइलिश था windows xp से। windows xp से ज्यादा रिस्पॉन्सिव हुआ करता था और windows xp से कम बैटरी लिया करता था। पावर कंजप्शन की जो पावर मैनेजमेंट भी वो पहली बार इसमें windows विस्टा में इंट्रोड्यूस कराई गई थी अच्छे तरीके से। उसके बाद आया साल 2009 और लॉन्च हो गई windows 7। बहुत ज्यादा एडवांस्ड, दिखने में बिल्कुल अलग, वर्चुअल हार्ड डिस्क का सपोर्ट इसमें देखने को मिला और इसमें मिला इंटरनेट एक्सप्लोरर 8, मीडिया सेंटर का काफी अच्छा सपोर्ट मिला और यह पहला ऑपरेटिंग सिस्टम था जिसमें टच इंटरफेस को इंट्रोड्यूस कराया गया। मतलब अब ये दौर था जब टच computer आने लगे थे, लैपटॉप वगैरह में काफी कुछ हद तक टच वगैरह लोग इस्तेमाल करने लगे थे। windows 7 आया जिसने फिर से दुनिया बदल दी। XP के बाद अगर कोई सबसे पॉपुलर अंदर की बात बता रहा हूं वो windows 7 है। आज भी बहुत सारे लोग windows 7 का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं इन कंपैरिजन टू windows 10। तो ये काफी अच्छा था। अब यहां तक 2009 तक तो windows 7 बहुत बढ़िया थी। अब आगे कुछ ऐसा होने वाला था जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की थी या किसी ने भी नहीं सोचा था कुछ ऐसा हो जाएगा। उसके बाद कुछ ऐसा हुआ जिसके लिए माइक्रोसॉफ्ट बहुत ही ज्यादा पछता गया। जी हां, ये दौर था 2012 का और लॉन्च हो चुकी थी windows 8। एक नए डिजाइन की windows जो कि windows लगती ही नहीं थी, उसको लोड करते थे तो टाइल्स टाइल्स आ जाते थे। मेट्रो की नई थीम, windows ने सोचा ये नई चीज हम इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, क्योंकि ये दौर था टच कंप्यूटर्स का, जब टच करके हम चलाया करते थे, तो उसने सोचा क्यों ना मेट्रो थीम करते जहां पर टाइल टाइल हो, लाइव टाइल का लाइव टाइल का अपडेट उसमें देखने को मिला। ARM और और x86 मतलब 32 बिट कंप्यूटर्स और ARM प्रोसेसर्स, इन सब के साथ ये बहुत अच्छे से चलती थी, कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी थी, लाइट वेट ऑपरेटिंग सिस्टम था, काफी हद तक विंडोज 7 जैसा ही था, लेकिन ये लुक में काफी अलग था। लोगों को ये लुक पसंद नहीं आया। मैं बताऊं ये बहुत ही फेल हो गई विंडोज, ये इतने ज्यादा काम कामगर नहीं हुई, इसका लाइफ स्पैन भी इतना ज्यादा नहीं रहा क्योंकि इसके गलत डिजाइन की वजह से। लोगों को वो स्टार्ट स्क्रीन ज्यादा अच्छी लगती थी in comparison to metro design. हालांकि अगर टच स्क्रीन computer इस्तेमाल करते हो तो आपको बेटर लगेगी, लेकिन कुल मिलाकर देखा जाए तो विंडोज 8 इतना अच्छा नहीं कर पाई जितना अगर उसका डिजाइन ठीक होता तो कर पाती। अब वक्त आ गया था 2015 का और विंडोज ने लॉन्च कर दिया था विंडोज 10 को, जो कि अभी मेरे computer में चल रही है। बहुत ही एडवांस विंडोज, लुक थोड़ा सा चेंज कर दिया गया और अपनी गलती को माइक्रोसॉफ्ट ने, विंडोज ने सुधार लिया और वापस ले आए पुराने वाले स्टार्ट बटन को, लेकिन वो फिर भी नहीं माने और वहां फिर भी टाइल दे दी। तो टाइल और स्टार्ट मेन्यू का ये पूरा संगम देखने को मिला। टच सपोर्ट इसमें काफी अच्छा देखने को मिला। इसमें इंटरनेट एक्सप्लोरर की जो छवि थी उसको सुधारने की कोशिश की गई। जैसा कि आप जानते हैं इंटरनेट एक्सप्लोरर अपनी स्लो, स्लो स्पीड की वजह से बड़ा बदनाम है। आजकल तो इसके मीम्स भी बनते हैं कि कछुओं के लिए बनता है इंटरनेट एक्सप्लोरर क्योंकि वो बहुत स्लो चलता है। अब नाम तो वही है, नाम के साथ तो स्लो जुड़ा हुआ है, तो माइक्रोसॉफ्ट ने दिमाग लगाया, उन्होंने सोचा कि इस ब्राउजर का हम नाम ही चेंज कर देते हैं। तो उन्होंने इस ब्राउजर का नाम चेंज कर दिया, एक नया ब्राउजर बनाया जिसका नाम रखा था माइक्रोसॉफ्ट एज और उसको इंट्रोड्यूस करा दिया इसके साथ। हालांकि वो बहुत फास्ट ब्राउजर है, अगर आप लैपटॉप इस्तेमाल करते हैं तो गूगल क्रोम ज्यादा बैटरी लेता है और माइक्रोसॉफ्ट एज विंडोज computer में, विंडोज लैपटॉप में बहुत कम रिसोर्सेज का इस्तेमाल करता है और आप ज्यादा देर तक सर्फिंग कर सकते हैं, ये सच्चाई है। अब विंडोज ने ऐसी शर्तें भी रखी कि अगर आपकी कॉपी पायरेटेड है, चाहे आपने क्रैक की है, की लगाई है, क्रैकर के में स्पाइसो कुछ भी करके क्रैक की है, तो भी आपको विंडोज 10 के लिए अपडेट मिलेंगे और आराम से आप अपडेट कर सकते हो। अगर आप विंडोज 7, विंडोज 8 का इस्तेमाल कर रहे हो तो लोगों को अपडेट्स मिलने शुरू हो गए। कोई फर्क नहीं पड़ता आपकी कैसी पायरेटेड वगैरह, वो भी अपडेट होने लगी, क्योंकि विंडोज चाहता था कि वो किसी भी तरीके से विंडोज 8 को चेंज करके लोग विंडोज 10 का इस्तेमाल करें और जो विंडोज की खराब छवि विंडोज 8 के साथ बनी थी वो ठीक हो जाए। तो ये था विंडोज का सफर MS-DOS से लेकर माइक्रोसॉफ्ट की विंडोज 10 तक, जो कि लेटेस्ट वर्जन है। आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपको विंडोज का ये सफर कैसा लगा? मैंने आपको बताया कि कैसे कैसे किसी टेक्नोलॉजी में सुधार होते हैं। देखिए, कोई भी टेक्नोलॉजी अचानक से एडवांस नहीं हो जाती है, धीरे धीरे करके उसको हम सुधारते हैं, इंप्रूव करते हैं और फाइनली हमारे पास मिलती है विंडोज 10 जैसी एक नई टेक्नोलॉजी जो कि काफी अच्छी चलती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो भैया सब्सक्राइब भी कर सकते हो, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लेकर आता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.